हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आप सभी का अर्बी अडिटीव क्लास में तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर करके आया हूँ ये क्वेश्चन क्लास 8 की मैथ की बुक से अलिजबरी के एक्सपरेशन से लिया गया है तो छलिए देखते हैं लिए कौशन क्या कहता है ये कौशन एक्सरसाइज 9.2 से लिया गया है तो इस कौशन में हम से बोला गया है कौशन नमबर 4 का A है सब्टरेक्ट 4A-7AB-3AB-12-22-19-19-19-19-9AB-5AB-3 तो उमारे पास ये कौशन है है इसको में solve करना है देखो इस question को हम दो तरीके से solve कर सकते हैं पहला by horizontal method और दूसरा by column method तो सबसे पहले इस question को मैं by column method से solve करूँगा ठीक है solution by using column method ठीक है तो column method में क्या होता है कि आपको सबसे पहले किसी को ऊपर लिखना पड़ता है ऐसे ठीक है फिर उसके नीचे किसी को लिख करके मैने करना रहता है तो अभी में आपको बता हूँ जिसमें फ्राम सब्द आया है ऐसा कोई question तो हमें करना है तो उस case में और रहती बहुत ही स्टुडेंट करता है पहले लिख देते है और उसको नीचे लिख देते हैं तो ऐसा नहीं है अगर फ्राम लिखा है तो उसका कहना ये है कि इस में से ये वाला सब्ट्रेक्ट करो ठीक है तो चलो फिर आपको समझ में आगया कि फ्राम वाला जो होगा उसके बाद का नंबर हम उपर लिखेंगे तो सबसे पहले हम ये लिखेंगे ये वा इसके बाद में अब हमें ये लिखना होगा इसके नीचे तो देखो हम जो पहला ट्रम लिखते हैं उसमें कोई भी साधानी बरतने की जरूर नहीं होती है लेकिन जो दूसरा ट्रम लिखते हैं उसमें हमें ये देखना होता है कि जो वरियबल है बिल्कुल वैसा ही वरियब तो हम यहाँ पर write कर लेंगे 7AB फिर B है तो यहाँ पर B वाला term है तो यहाँ पर write कर लेंगे 3B फिर यहाँ पर 12 है तो यहाँ पर write कर लेंगे 12 ठीक है अब यहाँ पर ऐसे एक line बना देंगे इतना करने के बाद में जब हमें subtraction करना होता है तो देखो, यहाँ पर जैसे यह माइनस साइन लगाएंगे, तो इसका भी साइन चेंज हो जाएगा, जैसे अभी यहाँ पर प्लस साइन है, वो लिखा नहीं है, लेकिन प्लस साइन है, तो हम यहाँ पर कौन साइन लगादेंगे, तो हम यहाँ पर माइनस साइन लगादेंग यह positive है तो इसका negative कर देंगे अब यह जो नीचे वाला sign है काला में वो से हमें मतलब है उपर वाले sign से कोई मतलब नहीं है तो आप देखो यह plus 12 है और यह minus 4 है तो सबसे पहले number जो बड़ा होता है उसका sign लेते हैं मतलब 12 बड़ा है तो 12 का sign positive है 12 माइनस 4 करेंगे तो मारे पास बच जाएगा 8A ठीके? अब यहाँ पर देखो 9 number बड़ा है और इसका sign minus है तो यहाँ पर minus आजाएगा 9 minus 7 करेंगे तो कितना आजाएगा 2AB ठीके? Sign जब opposite होते हैं तो minus करना पड़ता है अब यह plus 5 है और यह minus 3 है तो number बड़ा हुआ 5 का तो यहाँ पर sign आएगा प्लस का 5 minus 3 become 2B अब यहाँ पर देखो minus 3 है और minus 12 है sign सेम है तो minus आजाएगा और sign सेम होने की वज़ाद से number 8 हो जाएगे 12 plus और 3 कितना हो जाएगा? 15 तो इस परकार से जो हमारा answer आएगा वो आएगा यह 8A minus 2AB plus 2B minus 15 आप जिन student को column method अच्छा लगता है वो इससे कर सकते है नहीं तो फिर मैं दूसरा तरीका बजाता हूँ by horizontal method जिनको horizontal method अच्छा लगएगा वो horizontal method से कर सकते है so second method second method में क्या है by using horizontal by horizontal method okay तो horizontal method में क्या है देखो जो यह number आया है पीछे जो फ्राम के बाद वाला number आया है यह वाला इसको हम सबसे पहले लिखेंगे ठीक है मतलब कितना लिखेंगे लिखेंगे 12 a-9 a b plus 5 b minus 3 इसके बाद में हम यहां पर एक bracket लगा देंगे इसको ऐसे और फिर subtraction करना है हमें तो यहां पर minus sign लगा देंगे addition करना होता है तो प्लस sign लगाते subtraction करना है तो इसलिए हम minus sign लगा देंगे bracket open कर लेंगे और यह वाला चीज लिख लेंगे तो यह कितना है 4a minus 7b plus 3b plus 12 और यह ऐसे close कर देंगे अब होगा क्या bracket open होगा तो यह वाला जो plus के साथ होता asit जैसे ही write कर लिजे मतलब 12b minus 9a b plus 5b minus 3 लेकिन जो minus के बाद का number होता है उन सब के sign बदलते हैं क्यों बदलते हैं minus bracket के अंदर जाएगा सब के साथ multiply होगा तो जब यह minus इस plus के साथ multiply होगा तो minus into plus minus फिर यह जो minus है इस minus के साथ multiply होगा तो minus into minus plus फिर यह minus इस plus के साथ multiply होगा तो minus फिर यह minus इस plus के साथ multiply होगा तो minus मतलब जो plus होगा वो minus हो जाएगा जो minus था वो plus हो जाएगा सब के साइन बदल जाएगे अब हमें करना क्या है कि same term को same term वाले के साथ write करना है जैसे देखो सबसे पहले हम 12a देखेंगे और 4 यह देखेंगे तो इसको यहां पर write कर लेंगे 12a minus 4a इसके बाद में देखो यह minus 9a भी write करेंगे और फिर plus 7a भी write कर लेंगे क्योंकि यह same same है like term है अभी यह plus 5 भी यहां पर write कर लेंगे और फिर minus 3 भी write कर लेंगे फिर minus यह वाला write करेंगे minus 3 और minus 12 है ना आप चाहो तो यह हटा दो लेकिन आप pencil mark कर सकते हो यहां पर ताकि आप भूलो नहीं कि हमने क्या लिखा है अब आप देखो यह दोनों same same है like term है तो 12a minus 4a become 8a ठीक है 9ab plus 7ab minus 2ab sign नंबर जिसका बड़ा होगा उसका sign लेंगे plus 5b और minus 3b तो हो जाएगा plus 2b minus और minus minus ही रहेगा 12 plus 3 15 तो यहां से भी देखो यह हमारे answer आगया तो हमने आपको दोनों method से करके बताया है आपको कौन सा method अच्छा लगा आप comment करके जरूर बताएं ठीक है आप आप दोनों तरीके से कर सकते हैं करना आपको कोई एक ही होगा चाहिए आप यह कर लें चाहिए आप यह कर लें ठीक है तो इसको आप note down कर लिजिए तो उम्मेद करता हो किस वीडियो में आप लोगों समझा पाया होगा अगर यह वीडियो आप लोगो helpful लागा है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को भी सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए थैंक्यू ग्लास मिलते हैं